कि साथियों कि लोंगे वाला का वाइतियां से यूद्ध भारतिय सैन्य बल के शार्य का प्रतीक तो है ही कि थल सेना कि बिये से और वायू सेना के अध्बूत कोर्डिनेशन का भी प्रतीक है कि इस लड़ाई ने दिखाया है कि भारत की संगटीत सैन्य सक्ति के सामने चाहे कोई भी आ जाएं वो किसी भी सुरत में तीक नहीं पाएगा अब जब सन 71 में हुए युद्ध के लोंगे वाला में हुई लड़ाई के पचांस वर्ष होने जा रहे हैं कुछी सप्ता में हम इसके पचांस वर्ष इस गवरोपूर्ण स्वरनिम्प पुरुष्ट को हम बनाने वाले हैं और इसलिए आज मेरा मन यहां आने को कर गया है तो पुरा देश अपने उन वीरों की विजय गाथा है सुनकर वो गवर्मानवित होगा उसका होसला बलंद होगा नई पीडियां और आने वाली पीडियां इस प्राक्रम के साथ प्रेननाभी लेने के लिए यह आउसर उनके जीवन का एक बहुत बड़ा महत्वपुर्ण बनने वाला है ऐसे ही वीर सपुतों के लिए ऐसे ही वीर सपुतों के लिए राजस्तान की भूमी के यह कभी नारायंसी भाटी ने लिखा है और यहीं की बोल्चाल की भाशा में लिखा है उन्होंने लिखा है इन जैसे घर इन जैसे गगन इन जैसे गगन इन जैसे सह इतिहास इन जैसी सह पीडियां पाची त्रणे प्रकाश यानि अपने वीर सपुतों के बलिदानों पर यह धर्ती गर्व करती है आस्मान गर्व करता है और संपूर्ण इतिहास गर्व करता है जब जब सूर्य का प्रकाश इस धर्ती पर अंधिकार को भगाने के लिए अवतरीद होगा आने वाली पीडियां इस बलिदान पर गर्व करती रहेगी साथियों हिमालय की बुलंदिया हो रेगिस्तान में बालू की धेर हो गने जंगल हो या फिर समंदर की गहराई हो हर चुनोती पर हमेशा आपकी वीरता आपकी वीरता हर चुनोती पर भारी पड़ी है आप में से अनेट साथी अगर आज यहां रेगिस्तान में डेटे हैं तो आपको हिमालय की उंचाईयों का भी अनुभव है स्थिती परिस्थिती कोई भी हो आपका पराक्रम आपका शोर्य और तुल्निय है इसी का असर है कि आज दुश्मन भी एसास है कि भारत के जाबाजों की कोई बराबरी नहीं है आपके इसी सोर्य को नमन करते हुए आज भारत के 130 करोर देश्वासी आपके साथ मजबूती से खड़े है आज हर भारत वासी को अपने साहिनिकों की ताकत और शोर्य पर गर्व है उन्हें आपकी अजेता पर आपके अपराजेता पर गर्व है दुनिया की कोई भी ताकत हमारे वीर जमानों को देश की सीमा की सुरक्षा करने से न रोख सकता है न अब तोग भी सकता है